और 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के मौके पर दिल्ली की झांकी नजर नहीं आएगी। केंद्र ने दिल्ली सरकार की तरफ से झांकी के लिए भेजे गए प्रस्ताव को अनुमति नहीं दी है। इसको लेकर आम आदमी पार्टी ने बीजेपी सरकार पर जमकर हमला बोला है। आपकी प्रवक्ता प्रियंका कक्कड़ ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि यह बीजेपी की गंदी राजनीति का पुख्ता उदाहरण है। प्रियंका कक्कड़ ने आगे कहा कि दिल्ली के विश्वविख्यात शिक्षा और स्वास्थ्य मॉडल को हम गर्व से गणतंत्र दिवस परेड में झांकी पर दिखाना चाहते थे, लेकिन अफसोस है कि ये होने नहीं दिया गया। इसके साथ ही पंजाब सरकार ने भी तीन झांकियों का प्रारूप भेजा था, जिसे केंद्र सरकार ने अस्वीकार कर दिया है। इस पर मुख्यमंत्री भगवंत मान ने भी अपनी काफी नाराजगी जताई। दिल्ली से शुभ सेठ की रिपोर्ट।
आम आदमी की प्रवक्ता प्रियंका कक्कड़ जी हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है। मैम, इस बार आपने आरोप लगाया कि झांकियों पे दिल्ली और पंजाब की झांकियाँ नहीं निकाली जाएंगी, क्या पूरा मामला है?
देखिए, आप पिछले पाँच साल का आंकड़ा निकाल के देखेंगे तो आप देखेंगे कि भाजपा शासित गुजरात, असम, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, इनको लगातार मौका मिल रहा है और दिल्ली और पंजाब को बार बार एक्सक्लूड कर दिया जाता है। पहले भी देखेंगे तो जो भी ऑपोजिशन के स्टेट्स हैं, वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु, केरला, इन सबको एक्सक्लूड कर देते हैं और इस बार महाराष्ट्र को ले लिया है। पिछली बार महाराष्ट्र नहीं था क्योंकि इस बार महाराष्ट्र भाजपा के अंडर है।
मैम, बीजेपी का कहना है कि झांकियों में कुछ नया नहीं होता, जिस वजह से इस बार इनको शामिल नहीं किया जा रहा है।
देखिए, वो गलत बयानबाजी कर रहे हैं और इससे ही मतलब चोर की दाढ़ी में तिनका वाली बात है। आपने कोई रीजन नहीं दिया, आपने कुछ नहीं किया। हेल्थ और हमारा हेल्थ और एजुकेशन मॉडल तो है ही नया। दिल्ली में सरकारी स्कूल पहले कैसे थे हम सबको पता है, अब कैसे हो गए। नीति आयोग की रिपोर्ट बताती है कि टॉप टेन स्कूल देश के दिल्ली सरकार के हैं क्योंकि यहाँ पे लैंडमार्क ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है। तो हम यही दिखाना चाहते थे।
एक में मेरा अलग सवाल है कि कोविड के नए वेरिएंट से एक मर, एक केस दिल्ली में भी इसका सामने आया है।
जी, कल ही सौरभ भारद्वाज जी ने, ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर जी ने बताया कि इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है, माइल्ड वेरिएंट है और दिल्ली सरकार पूरी तरह से तैयार है।
बहुत बहुत शुक्रिया मैम हमारे साथ बात करने के लिए। हमारे साथ बात करने के लिए आम आदमी पार्टी की मुख्य प्रवक्ता प्रियंका कक्कड़, MKN NEWS के लिए दिल्ली से।